शेफ़ शीरू स्वागत करते हैं आपका। आज बड़ी ही पसंद की जाने वाली डिश मटर पनीर बनाने जा रहे हैं, जिसके लिए हम इंग्रेडिएंट्स लेंगे। पनीर, मटर, टमाटर, कटिंग इसी हिसाब से करिएगा, लहसुन, अदरक, प्याज, आलू ज़रूर डालिएगा क्योंकि आलू जो है वो टेस्ट डेवलपर होता है। मैं आपको ये चीज़ कई बार बता चुका हूँ। सरसों का तेल लेंगे हम, कुकर में बनाएँगे और उसमें शक्कर ऐड करेंगे। शक्कर ऐड करने से जो कलर रेडिश आता है ग्रेवी में, जो आप अक्सर ढाबा या होटल में देखते हैं, वो इसी वजह से होता है। एक बार ट्राई करके देखिए तब यकीन होगा। होल रेड चिली डालेंगे, तेज़ पत्ता डालेंगे इसमें फ्लेवरिंग के लिए। फ्लेवरिंग इंग्रेडिएंट्स हम पहले ऑयल में ऐड कर देंगे। हींग, जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची, थोड़ी अजवाइन, ये सारे फ्लेवरिंग इंग्रेडिएंट्स हैं। इसमें ऐड करेंगे लहसुन, हल्का गोल्डन होने पे अदरक ऐड करना है, प्याज ऐड करना है, आप देख सकते हैं, और इसको चला के फ्राई करना है। जो आप नॉर्मली तेल में प्याज फ्राई करते हो और इसकी प्याज का कलर आप देख सकते हैं डिफरेंस, ये शक्कर ऐड करने की वजह से है। इसको अच्छे से फ्राई करना है। ढाबा वाला ग्रेवी आपको इसमें मिलेगा। जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करके इसको मिक्स कर लेना है अच्छे से। धीमी आंच में पकाना है पूरा। मटर डाल दीजिए इस वक्त, क्योंकि मटर जो है वो भुनने में लगता है थोड़ा टाइम पकने में, वरना फिर बाद में डालने से थोड़ी कच्ची हो जाती है वो। आलू ऐड कर देना है इसमें। ये देखिए हमने आलू के पीसेस इसमें ऐड कर दिए हैं, टमाटर ऐड कर दिया है। तो अब जो पकना है उसमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। नमक के बाद, नमक अक्सर हम लोग टमाटर के बाद ही ऐड करते हैं। इसमें हल्दी, धनिया पाउडर, मीट मसाला या सब्ज़ी मसाला, किचन किंग मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, जो भी मसाले उसमें ऐड करना है। अब इसमें पानी जो है वो सब्जियां ही छोड़ रही हैं और उसी में ये पक रहा है, तो एक नेचुरल फ्लेवर आता है। आप देख सकते हैं जब पानी पूरा जल जाए तो एक्स्ट्रा एक छोटी बोल में कटोरी पानी लेकर के उसको ऐड कर दीजिए। और जब पानी ऐड करेंगे सो आंच हल्की सी थोड़ा मीडियम फ्लेम पे कर दीजिए। आप देख सकते हैं ये पकना स्टार्ट हो गया है, मसालों के साथ सब्ज़ी भी पक रही है। पनीर अभी नहीं डाला है क्योंकि पनीर थोड़ा सॉफ्ट होता है, पूरी तरह से गल जाएगा। जब ये होने लगे तो फ्लेम को फुल हाई कर दीजिए और पकने दीजिए मसालों को। देखिएगा क्या गजब टेस्ट आएगा। आप देख सकते हैं पानी ख़त्म हो रहा है ऑलमोस्ट। ये देखिए पानी ख़त्म हो चुका है, तेल छोड़ चुका है और बेहतरीन तरीके से फ्राई हो चुका है हमारा ये मसाला। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पनीर के टुकड़े। लाजवाब खुशबू आ रही है, महक आ रही है। मटर पनीर का कॉम्बिनेशन वैसे भी बहुत फेमस है और बहुत अच्छा है। दूध इतने बड़े बर्तन में आधा दूध और आधा पानी मिक्स करके इसमें जो ग्रेवी हम लगाएंगे वैसे ऐड कर देना है और मिक्स कर देना है हाई फ्लेम में ही। उत्तर भारत में पसंद की जाने वाली और वहीं की डिश है ये। उबाल आने लगे सो कुकर का ढक्कन लगा करके मीडियम लो फ्लेम करके इसे पकने दीजिए। एक या दो सीटी के बाद बेहतरीन मटर पनीर ये आपके सामने तैयार है। थोड़ा रसा ज़्यादा लगाया हुआ है ताकि चावल के साथ आप खा सकें, मज़ा आएगा। टेस्ट एकदम, अगर आपने कभी ढाबे में खाया है तो यकीन मानिए वही टेस्ट आएगा। देख सकते हैं आप, पूरी तरह से मटर आलू सब पक चुका है। सर्विंग डिश में निकालेंगे इसको। फैमिली के साथ एंजॉय करिए, रोटी के साथ खाइए, राइस के साथ खाइए, बेहतरीन टेस्ट आपको मिलेगा, ये गारंटी है। कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा वीडियो कैसा लगा। डिश अगर आप बनाते हैं तो ज़रूर आपका एक्सपीरियंस शेयर करिएगा। बहुत सारी डिशेस अवेलेबल हैं। सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल शेफ़ शीरू, और हम अवेलेबल हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक और सभी जगहों पे। समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Do subscribe and share. Thank you.